आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए टमाटर की एक ऐसी recipe जिसे देखते ही आपका बनाने का मन करेगा। जब भी आपको सब्जी बनाने का मन ना हो और कुछ जल्दी से बनाकर खाना हो तो आप ये recipe ट्राई कर सकते हैं। सिर्फ दो चम्मच तेल में ये recipe बनकर तैयार होगी और खाने में इतनी टेस्टी है कि इसके आगे आपको सब्जी भी फीकी लगेगी। अगर एक बार आपने ये बनाकर खा ली तो हफ्ते में पाँच दिन यही बनाने का मन करेगा। तो चलिए जल्दी से आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर सात मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं। एकदम लाल लाल टमाटर हमें यहाँ पर लेने हैं। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो इसका ये बीच वाला पार्ट है इसे निकाल कर अलग कर देंगे। तो इस तरीके से चाकू से हम इसको निकाल कर अलग कर देंगे। तो बाकी के सभी टमाटरों का बीच वाला पार्ट भी हम निकाल देंगे इसी तरीके से। अब हमें इन्हें कट करना है। तो कट करने के लिए इस तरीके से हम इसे दो भागों में कट कर देंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी के सभी टमाटरों को कट करके तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर सभी टमाटरों को मैंने काट लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। अब गैस पर हम एक पैन रखेंगे और उसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब ऑयल। आप यहाँ पर किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहो तो सरसों के तेल का इस्तेमाल भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें टमाटर डालेंगे जो हमने कट करके रखे थे। इस तरीके से हम सभी टमाटर को इसमें डाल देंगे। तो हमें यहाँ पर टमाटर को अच्छे से पकाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले सारे टमाटर को इस तरीके से इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे जिससे कि टमाटर जल्दी से गल जाएं, एकदम सॉफ्ट हो जाएं। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा नमक इसके ऊपर डाल दे रही हूँ। तो नमक डालने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कली को इस तरीके से इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा कि टमाटर के साथ ही लहसुन भी पक जाएगा। अब हम इसे ढक देते हैं जिससे कि टमाटर जल्दी से गल जाएं। ढककर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर पूरे तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए, वो अच्छे से गल ना जाए। तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम हो चुका है। अब हम बीच में इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि टमाटर गले हैं कि नहीं। तो एक टमाटर को आप इस तरीके से उठाकर देखें, टमाटर अभी टाइट है तो इसे आप फिर से ढक दें और जब तक टमाटर अच्छे से ना गल जाए तब तक आप इसे पकने दें। तो चलिए फिर से हम टमाटरों को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखने से ही पता चल रहा है कि एक साइड से अच्छे से पक चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इन सभी टमाटरों को इस तरीके से पलट देंगे जिससे कि इसके पीछे वाला पार्ट भी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर मैं एक एक करके सभी टमाटरों को इस तरीके से पलट देती हूँ। इस तरीके से टमाटर को पकाने से क्या होता है कि बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आने लगता है जैसा कि हम किसी चीज़ को भून कर बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सभी टमाटर को इस तरीके से पलट दिया है। अब हम इसे फिर से ढक देते हैं और दूसरी साइड से भी इसे पकने देते हैं।
तो चलिए फिर से हम इसे चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं इसे देखने से ही पता चल रहा है कि ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, इनकी स्किन बिल्कुल अलग हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इनको इस तरीके से पलट देंगे। इस तरीके से पलटने के बाद हमें टमाटर की जो ऊपर वाली लेयर है इसे अलग कर देना है। यहाँ पर आप चाहो तो गैस को बंद कर सकते हैं क्योंकि टमाटर तो पूरी तरीके से गल चुके हैं। मैंने यहाँ पर गैस को ऑन रखा है ताकि जब तक हम टमाटर की स्किन को अलग करें तब तक वो दूसरी साइड से और भी ज़्यादा सिक जाए, जिससे कि हमारी इस रेसिपी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी जल्दी से इस टमाटर की स्किन अलग हो रही है, क्योंकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं तो टमाटर की स्किन जो है वो अच्छे से निकल जाएगी। इस तरीके से आप सभी टमाटरों की स्किन को अलग कर दें। तो यहाँ पर टमाटर और लहसुन जो है वो अच्छे से भुन चुका है, टमाटर एकदम गल चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे जिससे कि ये हल्का सा ठंडा हो सके। तो यहाँ पर मैं इसे एक प्लेट में निकाल रही हूँ। तो पूरे के पूरे टमाटर और जो ऑयल इसमें है वो सब हम इस प्लेट पर निकाल देंगे। टमाटर को हमें अच्छे से मैश करना है, तो इसी के साथ लहसुन भी अच्छे से मैश हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें इसे अच्छे से मैश कर लेना है। हम यहाँ पर सभी टमाटर और लहसुन को अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो इसे पटेटो मैशर या फिर कटोरी से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं। कटोरी से भी ये बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा क्योंकि ये अच्छे से गल चुका है। तो इस तरीके से मैंने सभी टमाटर और लहसुन को अच्छे से मैश कर लिया है। ये बिल्कुल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इस पूरे मिश्रण को एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैं इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेती हूँ जिससे कि इसमें बाकी की चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मिल सकें। तो यहाँ पर हम पूरा मिश्रण इस बर्तन में निकाल लेंगे। अभी हमने इसमें सिर्फ टमाटर और लहसुन को ही लिया है, बाकी की चीज़ों को अभी हमें इसमें मिलाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तीन हरी मिर्च को मैंने बारीक कट करके डाला है और एक मीडियम साइज का प्याज लिया है जिसे मैंने बारीक कट करके ले लिया है। अब इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको इसे और भी खट्टा बनाना है तो आप यहाँ पर आधे नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर टमाटर की रेसिपी बनकर एकदम तैयार है। आप इसे tamatar ki chatni बोलें या फिर tamatar ka bharta, आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं, लेकिन खाने में इतना टेस्टी है कि आप बाकी सभी चीज़ों को भूल जाएंगे। हर बार आप इसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो टमाटर की आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसी के साथ अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.